नमस्कार मित्रों, आज के व्याख्यान में आप सबका हृदय की अतल गहराइयों से स्वागत, वंदन, अभिनंदन। आज हम छायावाद के प्रमुख चार स्तंभों में, जिनमें जयशंकर प्रसाद, पंत, निराला और महादेवी हैं, उनमें छायावाद की मीरा महादेवी जो निबंधकार हैं, रहस्यवादी कवित्री के नाम से प्रख्यात हैं, संस्मरणकार हैं, चित्रों में जो अपनी बात को कहने में जिन्हें महारत हासिल है, जो समाज सेविका भी रही हैं, ऐसी महादेवी वर्मा के बारे में जानने के लिए उपस्थित हुए हैं। छायावाद की मीरा महादेवी वर्मा का जन्म सन 1907 ईस्वी में होली के दिन फर्रुखाबाद के सन्नाड्य प्रसिद्ध परिवार में हुआ था। इनके पिता गोविंद प्रसाद वर्मा थे, जो उस समय कॉलेज में प्राध्यापक थे। माता हेमरानी देवी न केवल विदुषी थीं, अपितु कलात्मक अभिरुचियों से भी संपन्न महिला थीं। इसके साथ साथ वो ईश्वर में भी परम आस्था रखने वाली थीं। महादेवी जी के परिवार में कन्याओं का अभाव था, अतः बहुत सारी मनौतियों के बाद कुल देवी दुर्गा की कृपा से इनका जन्म हुआ। अतः इनके दादा ने कुल देवी दुर्गा के प्रति अपनी आस्था को अभिव्यक्त करते हुए इनका नाम महादेवी रखा। शैशव से ही महादेवी का मन पढ़ाई में कम और चित्रकला में अधिक लगता था और इसलिए घर के सारे फर्श, दीवारें इनके लिए कैनवस का काम करते थे और कोयला और सिंदूर रंगों का। प्रारंभिक शिक्षा यदि हम देखें तो महादेवी वर्मा की मिशन स्कूल इंदौर में हुई, किंतु इन्होंने hindi, उर्दू और संगीत का ज्ञान घर पर रहकर ही लिया। आठ वर्ष की अल्प आयु में ब्रज भाषा में इन्होंने समस्या पूर्ति और कवित तथा सवैयों की रचना करनी प्रारंभ कर दी थी। इतना ही नहीं, महादेवी वर्मा गुप्त जी से प्रभावित थे और अतः उनके प्रभाव स्वरूप इन्होंने खड़ी बोली में रचनाएं करना शुरू कर दिया।
और इनकी रचनाएं उस समय तत्कालीन समाज में जो प्रतिष्ठित पत्रिकाएं थीं, रचनाएं थीं, उनमें जिसमें चांद, आर्य महिला तथा महिला जगत को विशेष रूप से रेखांकित किया जा सकता है, उसमें समय-समय पर प्रकाशित हुई और जन सामान्य द्वारा प्रसिद्धि भी उन्हें मिली। उस समय के वातावरण के अनुसार, सामाजिक मान्यताओं के अनुसार महादेवी का विवाह नौ वर्ष की अल्पायु में श्री स्वरूप नारायण से कर दिया गया। इनके ससुर लड़कियों की शिक्षा के विरुद्ध थे और इसलिए ये वो समय था जब इनको भी शिक्षा आगे ग्रहण ना करने के लिए विवश कर दिया गया। शिक्षा में बाधा आई और ये बाधा तभी जाके पूरी हुई जब इनके ससुर का निधन हो गया। स्नातक के उपरांत जब महादेवी जी के गौने की बात आई, तब तक महादेवी जी अपने विचारों में दृढ़ हो चुकी थी और अपने दादा की तरह वो स्पष्ट रूप से तत्कालीन समाज में व्याप्त कुरीतियों को अंधभक्त के रूप में अपनाने के लिए तैयार नहीं थी। इसलिए उन्होंने दृढ़तापूर्वक बाल्यावस्था में हुए अपने विवाह को अस्वीकार कर दिया और पति के साथ अपना संबंध विच्छेद कर दिया। 1932 में प्रयाग विश्वविद्यालय से इन्होंने साहित्य, संस्कृत साहित्य तथा वेद विद्या में स्नातक के उपरांत की शिक्षा न केवल ग्रहण की, अपितु प्रयाग महिला विद्यापीठ से इन्होंने प्रथम श्रेणी में सब कुछ उत्तीर्ण किया। इसके उपरांत ये प्रयाग महिला विद्यापीठ की प्रथम प्रधानाचार्य भी बनी। इनके पिता की बौद्धिकता, अन्याय के प्रति असहिष्णुता एवं स्वाभिमान तथा माता की आस्तिकता, कलात्मकता, रुचियां, गृह कार्य में दक्षता इत्यादि गुण महादेवी को विरासत में प्राप्त हुए थे। इसके साथ ही उस समय के समाज में व्याप्त बौद्धों के महामैत्री तथा महाकरुणा के दार्शनिक सिद्धांतों ने भी इन्हें समय-समय पर प्रभावित किया और इस प्रभाव की स्पष्ट छाप हमें महादेवी की रचनाओं में दिखाई देती है।
इन्होंने बौद्ध भिक्षु बनने की भी आकांक्षा व्यक्त की थी। इनका स्वतंत्र चिंतन वेदांत से प्रभावित दिखाई देता है। पुरुष वर्चस्व वाले इस समाज में नारी की क्या स्थिति है, नारी को किस प्रकार से दोयम स्थिति पर रखा जाता है, किस प्रकार से वो दुर्दशा की पात्रा बनती है, ये देखकर महादेवी जी व्यथित हो उठती थीं और उन्होंने अपनी रचनाओं में इन सब समस्याओं को न केवल उभारा है, किंतु एक नारी होने के कारण उन समस्याओं के प्रति इनकी दृष्टि में भी पुरुषों की तुलना में हमें अंतर दिखाई देता है। ये केवल समस्याओं को उद्घाटित करके मौन धारण नहीं कर लेती, अपितु अपनी दृष्टि से उनका समाधान भी व्यक्त करती हैं। उनका ये मानना है कि पुरुष निरपेक्ष नारी का भी अपना एक स्वतंत्र व्यक्तित्व, अस्तित्व होता है और इसके लिए नारी का न केवल शिक्षित होना अनिवार्य है, किंतु उसका दृढ़ संकल्पी होना भी जरूरी माना गया है। समाज सेवा का इन्होंने इस समय व्रत लिया, जो व्रत यावत जीवन इनके साथ रहा। 1942 के राष्ट्रीय आंदोलन में इन्होंने आगे बढ़कर स्वयं इस बात का व्रत लिया कि ये सेनानियों के परिवारों के लिए भोजन, वस्त्र और चिकित्सा का प्रबंध करेंगी। प्रयाग महिला विद्यापीठ में इन्होंने अपने इसी सेवा व्रत के कारण निर्धन और अशिक्षित लड़कियों को शिक्षित करने का कार्य किया। इनका भी मानना था कि यदि एक महिला शिक्षित होती है तो न केवल वो परिवार शिक्षित होता है, वो महिला जिस परिवार में विवाह के उपरांत जाती है वहां भी वो अपनी शिक्षा के कारण, अपने स्वतंत्र मतों के कारण, विचारों के कारण उस परिवार को भी विकसित करने में सहायक होती है। आर्थिक दृष्टि से संकटग्रस्त साहित्यकारों की सहायता करने के लिए महादेवी वर्मा ने साहित्य संसद की भी स्थापना की थी। इसके साथ ही महादेवी जी ने बंगाल के दुर्भिक्ष में बंग दर्शन नामक पुस्तक का संपादन किया तथा इस पुस्तक के विक्रय से जितनी भी धनराशि एकत्र हुई उसको अकाल पीड़ितों में वितरित किया।
एक समय पर महादेवी जी ने कवि सम्मेलन का आयोजन किया और गांधी जी को उसकी अध्यक्षता करने के लिए निमंत्रण भेजा। किंतु गांधी जी द्वारा यह कहे जाने पर कि जब राष्ट्र परतंत्रता की बेड़ियों में जकड़ा है, ब्रिटिश शोषण की आग में झुलस रहा है, उस समय महादेवी जी न केवल कवि सम्मेलन कर रहे हैं, अपने दायित्व से भी विमुख हो रहे हैं, वो अंदर तक हिल उठे और उन्होंने भविष्य में कवि सम्मेलन ना करने की तथा मंच या आकाशवाणी से काव्य पाठ ना करने का जो वचन लिया, वो उन्होंने अपनी मृत्यु तक कायम रखा। इतना ही नहीं, इसे हम महादेवी जी के व्यक्तित्व की विशेषता ही मानेंगे कि जिस ग्रीष्म की भयंकर तपती दोपहरी में हम सब अपने अपने वातानुकूलित ग्रहों में विश्राम करते हैं या विभिन्न आयोजनों में अपना समय नष्ट करते हैं, महादेवी वर्मा गंगा पार कर झूसी के खंडरनुमा गांव में जाती थीं। वहां के बच्चों को न केवल पढ़ाती थीं, अपितु उन महिलाओं को भी प्रेरणा देती थीं कि किस प्रकार वो शिक्षा को ग्रहण कर अपने जीवन को सार्थक बना सकती हैं। इसके साथ ही वो निरक्षर ग्रामीणों को उनके पत्र पढ़कर सुनाती थी और उनका उत्तर भी लिखती थी। यहाँ पर अपने रेखा चित्रों में उन्होंने इस बात की ओर भी इशारा किया है कि ग्रामीणों को पत्र पढ़कर सुनाना या उनके पत्रों का उत्तर देना किसी युद्ध में विजय होने के समान था, क्योंकि धारा प्रवाह बोलते समय भावों में बहते हुए कभी-कभी तो ग्रामीणों की आंखों से अश्रु प्रवाहित हो जाते थे, उनका गला रुंध जाता था और ऐसे में वो क्या कहना चाहते हैं ये महादेवी के लिए समझना असंभव हो जाता था। तो कुछ कही और कुछ भावों से समझी बातों को वो उनकी पाती में लिखकर मौन हो जाती थी। दीन दुखियों, उपेक्षितों, विधवाओं के प्रति महादेवी वर्मा में सहज सहानुभूति दिखाई देती है और वो अपनी इसी सहज सहानुभूति संवेदना के कारण कई बार उन्हें अपने घर में आश्रय भी दे देती थी। केवल मानव ही नहीं, मानवेतर प्राणियों के प्रति भी उनमें एक आत्मीयता और दया भाव दिखाई देता है। कह सकते हैं कि उनका घर एक छोटा मोटा चिड़ियाघर बन गया था। महादेवी वर्मा ने सभी विधाओं में मौलिक रचनाएं की हैं।
कविता संग्रहों में निहार, रश्मि, नीजा, सांध गीत, दीपशिखा, सप्तपर्णा जो अनुदित रचना है, उनको लिया जा सकता है। इसके साथ ही सप्तपर्णा में इन्होंने वैदिक, लौकिक और बौद्ध साहित्य के काव्यों को अनुवाद किया है। प्रथम आयाम अग्नि रेखा इनका वो काव्य संग्रह है जो 1990 में इनके मरणोपरांत प्रकाशित किया गया था। प्रभा काव्य संग्रह अब तक अप्रकाशित कृति है। इसके अतिरिक्त इनके अन्य काव्य संकलनों में जैसे आत्मिका परिक्रमा, संधिनी, यामा में गीत पर्व, दीप गीत, स्मारिका, नीलांबरा और आधुनिक कवि महादेवी में भी इनके समय समय पर सृजित रचनाएं, कविताएं प्रकाशित हैं। ये इनमें वो कुछ कविताएं ऐसी हैं जिन्हें हम इनके पूर्व के काव्य संग्रहों में देख सकते हैं और जो पाठकों के द्वारा सराही गई थीं, उन चुने हुए गीतों को उन्होंने उक्त सभी संकलनों में संकलित किया है। खंड काव्य की दृष्टि से यदि हम देखें तो 1920 में रचित एक खंड काव्य का उल्लेख मिलता है जो अब अप्रकाशित और अनुपलब्ध है। महादेवी जी रेखा चित्र और संस्मरण विधा के माध्यम से अपने पाठकों में चर्चित और प्रसिद्ध हैं। अतीत के चलचित्र 1941 में रचित उनका रेखा चित्रात्मक संस्मरणों का एक संग्रह है जिसमें उन्होंने 11 चित्रों की रेखाओं को समाविष्ट किया है। रामा, भाभी, विंदा, सबिया, बिट्टो, दो फूल, घीसा, सबला, आलोपी, बदलू और लक्ष्मण ये इनके रेखा चित्र हैं। स्मृति की रेखाएं 43 में, 1943 में लिखा गया इनका संस्मरण का, का संग्रह है जिसमें इन्होंने सात संस्मरणों को स्थान दिया है। भक्तिन, चीनी फेरीवाला, जंग बहादुर, मुन्नू की माई, ठकुरी बाबा, बिबिया और गुंगिया। पद के साथी 11 संस्मरणों का संग्रह है। ये वो संग्रह है जिसमें महादेवी वर्मा ने अपने समय में अपने समकालीन साहित्यकारों को लेकर उनसे जुड़े संस्मरणों को लिपिबद्ध किया है। मैथिली शरण गुप्त पर लिखा गया इनका संस्मरण दद्दा, निराला भाई, संस्मरण प्रेमचंद, प्रसाद, सुमित्रा नंदन पंत, सुभद्रा, रविंद्रनाथ ठाकुर पर लिखा गया संस्मरण प्रणाम, महात्मा गांधी का संस्मरण पुण्य स्मरण और बाबू राजेंद्र प्रसाद का संस्मरण राजेंद्र बाबू, जवाहर भाई और पुरुषोत्तम दास टंडन को स्मृति में उकेरते हुए उन पर लिखा गया संस्मरण संत राजश्री इस दृष्टि से उल्लेखनीय संस्मरण है। मेरा परिवार 1972 में रचित है। इस संग्रह में उन्होंने मानवेतर भोले भाले पशु पक्षियों को अपना वर्ण विषय बनाया है और उन्होंने जो उन्हें नाम दिए थे वो उनके गुणों के आधार पर दिए थे। जैसे नीले कंठ वाले मोर को उन्होंने नीलकंठ कहा, गुल्लू गिलहरी, सोना से रंग वाली हिरनी सोना हिरनी, दुर्मुख खरगोश, गौरा गाय, नीलू कुत्ता, रोजी कुतिया, निक्की नवेला और ताज रानी घोड़ी इनके जीवन में आने वाले वो पशु पक्षी हैं जिन्होंने एक परिवार की तरह महादेवी को अपना सानिध्य प्रदान किया। महादेवी निरंतर इनके पास जाकर इनके क्रियाकलापों को देखकर आनंद का अनुभव करती थीं और घंटों गुजार देती थीं। श्रृंखला की कड़ियां नारी विषयक सामाजिक निबंध हैं। इन निबंधों में श्रृंखला की कड़ियां, युद्ध और नारी, नारित्व का अभिशाप, आधुनिक नारी, घर और बाहर, हिंदू स्त्री का पत्नीत्व, जीवन का व्यवसाय, स्त्री के अर्थ स्वतंत्र का प्रश्न, हमारी समस्याएं, समाज और व्यक्ति, जीने की कला उल्लेखनीय है। हिमालय नामक संग्रह में महादेवी वर्मा ने हिमालय से संबंधित अपने संस्मरणों को स्थान दिया है। इसमें वे रेखाचित्र और निबंध हैं जो महादेवी ने हिमालय की यात्रा करते समय विभिन्न समय काल में लिखे थे और उनको इसमें संग्रहित किया था। इनके निबंध संग्रहों में शंडा ललित निबंध हैं इसमें और 12 निबंधों का ये संग्रह है। संस्कृति का प्रश्न, करुणा का संदेश वाहक, हमारा देश और राष्ट्रभाषा, कुछ विचार एक, कुछ विचार दो, स्वर्ग का एक कोना, सुई दो रानी डोरा दो रानी, साहित्य और साहित्यकार, हमारे वैज्ञानिक युग की समस्या, कटौती पर कला और हमारा चित्रमय साहित्य, अभिनय कला।
साहित्य और आस्था और अन्य निबंध इनके आलोचनात्मक निबंधों का संग्रह है। इसमें साहित्यकार की आस्था, काव्यकला, छायावाद, रहस्यवाद, गीति काव्य, यथार्थ और आदर्श, सामाजिक सामयिक समस्या, हमारे वैज्ञानिक युग की समस्या, hindi रंगमंच, किस ओर, hindi पत्र जगत एक दृष्टि उल्लेखनीय है। आलोचनात्मक निबंधों का संग्रह संकल्पिता आठ निबंधों को अपने आप में समेटे है। भारतीय वांग्मय एक दृष्टि, संस्कृति एवं प्राकृतिक परिवेश, भारतीय संस्कृति की पृष्ठभूमि, प्राकृतिक परिवेश और राष्ट्रीयता, हमारा देश तथा राष्ट्रभाषा। इसके अतिरिक्त इनके तीन और संग्रह प्रकाशित हैं, जिनमें चिंतन के क्षण, मेरे प्रिय निबंध और दृष्टिकोण को लिया जा सकता है। महादेवी ने गद्य संकलनों को भी प्रकाशित किया, जिनमें स्मारिका, स्मृति चित्र और संभाषण को लिया जा सकता है। समय समय पर लिखी गई महादेवी वर्मा की कहानियों का संग्रह गुल्लू और अन्य कहानियां हैं, जिसमें इन्होंने न केवल अपने परिवार में जो इनके मानवीयता परिवार थे, उनसे संबद्ध जितने भी प्राणी थे, उनको लेकर इन्होंने कहानियां लिखी हैं। ये वो सभी कहानियां हैं जो महादेवी जी के हृदय के बहुत निकट थीं, उन्हें बहुत प्रिय थीं। महादेवी वर्मा ने बच्चों को ध्यान में रखकर भी साहित्य का सृजन किया है। इनकी कविताओं के दो संकलन प्रकाशित हैं, जिनमें ठाकुर जी भोले हैं, दूसरा आज खरीदेंगे हम ज्वाला संकलनों को लिया जा सकता है। महादेवी जी संपादक के रूप में भी प्रसिद्धि प्राप्त है। अपने समय की लोकप्रिय पत्रिका चांद को इन्होंने आजीवन अवैतनिक रूप से उसका संपादन किया तथा साहित्यकार मासिक पत्रिका की भी ये संपादिका रहीं। hindi के प्रचार प्रसार के लिए ये निरंतर कर्तव्यबद्ध रहीं। उन्होंने प्रयाग में साहित्यकार संसद की स्थापना की और इसके साथ ही उन्होंने रंगवाणी नाट्य संस्था की भी स्थापना की, जिसका कार्य hindi के प्रचार प्रसार के लिए विभिन्न नाटकों को, नाटकों का सृजन करना था, उनका आ, उनको आ, उनकी आ, प्रसारण करना था, उनको लोगों तक पहुंचाना था।
इन्होंने समय-समय पर नाटकों का भी सृजन किया। एक शोध ग्रंथ में इनके एक नाटक का जो 1923 में लिखा गया था, उसका केवल उल्लेख मात्र मिलता है। ये नाटक अप्रकाशित है और इस समय अनुपलब्ध है। रूपांतरण की दृष्टि से यदि हम देखें तो सप्तपर्णा में वैदिक विचारों से लेकर वाल्मीकि, थेरी गाथा, अश्वघोष, कालिदास, भवभूति और जयदेव के सरस काव्यों को काव्यमय तरीके से hindi में उनका रूपांतरण किया गया है। महादेवी साहित्य भाग, जिसकी संपादिका डॉक्टर निर्मला जैन हैं, में महादेवी के संपूर्ण जीवनानुभवों को मैं और मेरा परिवेश शीर्षक के अंतर्गत संकलित किया गया है। महादेवी वर्मा को अपने द्वारा किए गए कार्यों पर निरंतर सम्मानित और पुरस्कृत किया गया। बंगला प्रसाद पारितोषिक एवं भारत भारती से ये पुरस्कृत की गईं। उत्तर प्रदेश विधान परिषद की सदस्या रहीं। भारत सरकार द्वारा इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। साहित्य अकादमी की सदस्यता इन्होंने ग्रहण की और मरणोपरांत भारत सरकार से इन्हें पद्म विभूषण भी मिला। इन्होंने विक्रम विश्वविद्यालय, कुमायूं विश्वविद्यालय, दिल्ली विश्वविद्यालय और बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से डीलिट की उपाधि प्राप्त की। सक्सेरिया पुरस्कार, द्विवेदी पदक, ज्ञानपीठ पुरस्कार से भी महादेवी वर्मा को सम्मानित किया गया। ऐसी विभूति जिन्होंने अपने उत्कृष्ट साहित्य से न केवल साहित्याकाश में अपने हस्ताक्षर अंकित किए, अपितु समय प्रवाह के साथ साथ आज भी ये अपने पाठकों में उतने ही लोकप्रिय हैं। इनकी रचनाओं से हम आज भी उतना ही प्रेरित होते हैं, उन्हें उतना ही जिज्ञासा से पढ़ते हैं। ऐसी महादेवी का निधन 80 वर्ष की उम्र में 11 सितंबर को इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश में हो गया और इनका मृतक शरीर पंच तत्वों में विलीन हो गया। मृत, अ, मित्रों, महादेवी के हम किसी भी साहित्य को लें, उसमें वर्णित कथानक, उसमें वर्ण लिए गए पात्र हमें अपने आसपास के पात्र लगते हैं। उनके संस्मरणात्मक रेखा चित्रों को यदि हम देखें तो हमें ऐसा लगेगा मानो वो चित्र किसी कैनवस पर अंकित नहीं हैं, वो हमारे सामने प्रत्यक्ष रूप से दिखाई दे रहे हैं और हम एक प्रकार से उनके साथ संवेदना स्थापित कर लेते हैं, उनके साथ तादात्म्य स्थापित कर लेते हैं। जिस प्रकार से कोई चित्रकार तूलिका और रंगों के माध्यम से एक सफ़ेद कैनवस को अपनी भावनाओं में का सहारा लेकर, कल्पनाओं का सहारा लेकर सुंदर रंगों में बिखेर देता है, उसमें अपनी भावनाओं को उकेर देता है, उसी तरह से अपने रेखा चित्रों में शब्दों के माध्यम से महादेवी वर्मा ने ऐसे शब्द चित्र अंकित किए हैं कि वो एक रेखाओं की तरह एक के बाद एक अपने पात्रों के सामने उपस्थित होते चले जाते हैं। चाहे हम घीसा लें, भक्तिन लें, रामा लें, चीनी फेरी वाला को ही आप ले लीजिए, आपको ऐसा लगता है कि ये आपके अपने हैं। भक्तिन कहीं पर भी ऐसी नहीं लगती कि इसे आपने कभी नहीं देखा होगा, आपका इसके साथ कोई रिश्ता नहीं होगा। इसी तरह से चीनी फेरी वाले ने किस प्रकार से एक बहन का संबंध अनजाने में ही महादेवी से जोड़ लिया, इसका भी हमें यथार्थ अंकन दिखाई देता है। जरूरी नहीं है कि जिन रेखा चित्रों को महादेवी जी ने स्थान दिया है उनके पात्र पूरे जीवन काल में महादेवी जी के साथ रहे हों। इतना अवश्य है कि चाहे इनका संबंध महादेवी से पूर्ण रूप से रहा हो, आंशिक रूप से रहा हो, इन्होंने कहीं ना कहीं स्पष्ट रूप से महादेवी के मनोमस्तिष्क में अपनी छाया अंकित की थी और महादेवी जी उसको अपनी रेखाओं में ढालने के लिए उद्वेलित हो उठे। घीसा इनका एक ऐसा रेखा चित्र है जो झूसी गांव में पढ़ाते समय किस प्रकार से इस बच्चे के साथ उनका संबंध स्थापित हुआ, किस प्रकार से ये उस बच्चे के साथ एक आत्मीय संबंध से जुड़ गईं, एक कालावधि में जब उसके साथ इनका संपर्क नहीं रहा तो किस प्रकार से उद्वेलित हो गईं और कैसे उसकी मृत्यु के समाचार पाने पर ये अपने आप को विवश समझने लगीं, अपने आप को अंदर ही अंदर इतनी भावविकल हो गईं कि इनके अश्रु प्रवाहित होने लगे। ये घीसा में हमें दिखाई देता है। इस प्रकार के रेखा चित्र वही व्यक्ति अंकित कर सकता है, वही व्यक्ति सृजित कर सकता है जो भावुक हो, जो चित्रकार हो, जो कलाकार हो, जो दूसरे की संवेदना में अपने आप को जुड़ा हुआ महसूस करे, दूसरे के दुख में दुखी हो, दूसरे की खुशी को साझा करना चाहता हो, जानता हो कि दूसरा जिस समय रोना चाहता है तो हम उसे अपना कंधा दें, ऐसी महादेवी के सृजन को हम निरंतर ना केवल प्रणाम करते हैं, हम उनको बार-बार पुनः पुनः पढ़ना चाहते हैं। मित्रों, जब आपको समय मिले महादेवी जी के साहित्य का अवलोकन अवश्य करिएगा। धन्यवाद।